2023 में इंटरनेशनल इन्वेस्टर का कंट्रीब्यूशन रियल एस्टेट में 30% तक घटकर 2.733 बिलियन हो गई, जो पिछले साल 3.9726 बिलियन से कम है। पूरे इंस्टीट्यूशनल निवेश रियल एस्टेट में वार्षिक रूप से 12% तक कम होकर 2023 में 4.3 बिलियन तक पहुंच गया। investors द्वारा लिए गए सावधानी भरे कदमों के बावजूद 2024 में एक पुनर्जागरण की उम्मीद है, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था का मजबूत प्रदर्शन हुआ है और सहायक इंफ्रास्ट्रक्चर विकास की योजनाएं भी हैं। विदेशी निवेशकों की भागीदारी 2023 में 65% तक रही, जो पिछले साल से 99% से घट गई है। देशी संस्थागत निवेश 2023 में 1.5 बिलियन तक दुगना हो गया, पिछले साल से 120% की वृद्धि दिखाकर। देशी निवेशकों की भागीदारी 2023 में 95% तक बढ़ गई है, जो कि 2022 में 14% थी, विशेषकर ग्लोबल संकट के दौरान। व्यापारी संपत्ति दोनों विदेशी और देशी निवेशकों के लिए पसंदीदा निवेश विकल्प बनी रही, जिसमें बैंकों द्वारा व्यापारी वस्तु और हाउसिंग के प्रति वृद्धि हुई। विश्व अर्थव्यवस्था का स्थिर होना भारत में मजबूत आर्थिक विकास और सरकारी पॉलिसीज का अनुकूल भाव है, जो कि विदेशी और देशी निवेशकों को भारत की वृद्धि कहानी में सक्रिय भाग लेने के लिए आकर्षित कर सकते हैं। देखने के लिए धन्यवाद और अधिक सुझाने के लिए सब्सक्राइब करें।